नमस्कार, Ram Ram Doston में आपका स्वागत है। भाई साहब कहते हैं ना, किसी की भी छाया ऐसी होती है जो जिस पर पड़ती है उसका राम नाम सत्य होने में समय नहीं लगता। ऐसे ही भैया जी चीन की छाया जिस जिस पर पड़ती है वहां के हालात ऐसे होते हैं कि जनता त्राहिमाम त्राहिमाम कर उठती है, चाहे वो श्रीलंका हो, पाकिस्तान हो, नेपाल हो और अभी मालदीव्स हो। मालदीव्स के माल पर निगाह रखने वाले चीन की छाया मालदीव्स पर क्या पड़ी, रोज ऐसा कुछ होने लगा कि जनता तौबा तौबा कर उठी। तो Muizzu साहब ताजा ताजा आशीर्वाद लेकर लौटे थे चीन से, लेकिन लौटे तो इन्हीं की अपोजिशन लीडरों ने संसद में ऐसे जूते चप्पल चलाए कि पूछो मत। इसका कारण क्या है, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक मेरे साथ और बीच बीच में subscribe button, bell icon button दबाने का भी समय निकाल लीजिएगा। तो अब भैया जी माइक मुंह के सामने आते ही Muizzu साहब तो उल जलूल बकवास करने लगते हैं, लेकिन चुपके से जब मीटिंग रूम में होते हैं तो ये भारत से पैसा मांगते हैं, यानी कि ये दो नावों में सवार होना चाहते हैं। अब आप ही बताएं, दो नावों पर सवार होने वाले के साथ क्या सलूक होना चाहिए? Muizzu साहब उधर चीन के उकसावे में भारत को लगातार जलील करने के बहाने ढूंढते हैं, वहीं मौका मिलता है तो भारत सरकार से मदद की गुहार भी लगाते हैं। भाई साहब दरअसल मालदीव में चल रहा था ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट, जिसके द्वारा मालदीव की राजधानी माले को अन्य द्वीपों से जोड़ा जा रहा था। भैया जी मालदीव के इतिहास में यह सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट माना जाता है। इस पाँच सौ मिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट के लिए अभी भी मालदीव को भारत से सौ मिलियन डॉलर चाहिए और इसके लिए मौका मिलते ही मालदीव भारत से मिन्नतें करता है कि भाई साहब पैसे दे दो, आपकी जिन कंपनियों को हमने ठेका दिया है उन्होंने काम करना चाहिए, जल्दी से जल्दी ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट को पूरा कीजिए। मालदीव का ये कहना है तो भारत ने भी कहा कि हम फालतू में विवाद नहीं बढ़ाएंगे, आपके लिए जो जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर है वह हम पूरा करके देंगे। भारत अभी भी अपनी बात पर कमिटेड है। तो इस प्रकार वास्तव में देखा जाए तो मोदी साहब मालदीव्स की जनता को दिखा रहे हैं कि दोनों देशों के संबंध यदि खराब हुए हैं तो उसका पूरा का पूरा दोष Muizzu साहब के सिर पर मढ़ा जाना चाहिए, और हुआ भी यही। मालदीव्स की संसद में जो जूते चप्पल चले हैं ना भैया जी, वो ये बात साबित कर रहे हैं कि Muizzu की अपोजिशन पार्टी के लोग दोनों देशों के बीच बिगड़ते संबंधों के लिए Muizzu को दोषी मान रहे हैं। और फिर भाई साहब इस प्रोजेक्ट को अगर भारत कंप्लीट कर देता है ना, तो वह शक्तियां जो मालदीव में भारत का समर्थन करती हैं वो और अधिक शक्तिशाली होंगी।
तो प्रभु श्री राम की कृपा से मोदी साहब गठबंधन बनाने की जो रणनीति है उस पर सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहे हैं। जैसे आज से कुछ महीने पहले जब कर्नाटक में बी जे पी हारी थी, तब देश में कई लोगों का मत था कि अगर राहुल गांधी अलायंस बना सकते हैं तो बी जे पी महागठबंधन क्यों नहीं बना सकती। तो अब लगता है उन सभी के इस आग्रह पर अमल करते हुए मोदी जी ने महाराष्ट्र और बिहार में सत्ता का पूरा खेल बदल दिया है। तो भैया जी, जो गठबंधन बनाने की रणनीति भारत में मोदी साहब चला रहे हैं, वही स्ट्रेटजी मालदीव में भी काम करेगी। मालदीव से भारत का समर्थन करने वाली शक्तियों का सिर कभी न झुके, यह सुनिश्चित तो हमें ही करना पड़ेगा। भाई साहब, ये मालदीव की जी डी पी है ही कितनी? छह मिलियन डॉलर की। उसके सामने अडानी और अंबानी की जो वेल्थ है वो नब्बे बिलियन डॉलर से भी अधिक है। तो भैया जी, अडानी अंबानी अगर चाहें तो कम से कम पंद्रह मालदीव्स को कल खरीद सकते हैं समुद्र के बीचों बीच। इसलिए जबकि मालदीव छोटा है, हमने उसकी औकात नापी हुई है, लेकिन फिर भी मोदी जी ने बराबरी का दर्जा दिया हुआ है, क्योंकि अंडरलाइन थीम यही है कि जब दोस्त बनाकर काम चल सकता है तो दुश्मन क्यों बनाया जाए। आप में से जो भी व्यक्ति इस बात पर अपनी राय देना चाहता है वह कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दे। और दोस्तों, सब्सक्राइब करने में जरा भी कंजूसी ना करें। आपका ये छोटा सा सहयोग हमें आगे बढ़ाने में मदद देता है, तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन बटन जरूर दबाएं। और मैं हाजिर होती हूँ फिर इसी तरह के नए वीडियो लेकर। तब तक के लिए Ram Ram Doston.